नमस्कार, आप देख रहे हैं SBT News और मैं हूं आपके साथ दिव्यांशी गौड़। पेश है इस वक्त राजस्थान की खास खबरें। केंद्र के कृषि कानूनों के खिलाफ जारी हल्ला बोल के बीच किसानों ने ऐलान किया है कि वे 26 जनवरी यानी गणतंत्र दिवस पर दिल्ली में ट्रैक्टर रैली निकालेंगे, मगर इसे रोकने के लिए दिल्ली पुलिस ने सुप्रीम कोर्ट का दरवाजा खटखटाया है, जिस पर आज सुनवाई होगी। सुनवाई के दौरान सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि यह दिल्ली पुलिस का काम है कि वह तय करे कि दिल्ली में कौन आएगा और कौन नहीं। कोर्ट ने कहा है कि शहर में कितने लोग कैसे आएंगे ये पुलिस तय करेगी और अब इस मामले पर बुधवार 20 जनवरी को सुनवाई होगी। सुनवाई के दौरान चीफ जस्टिस ने कहा कि यह मामला कानून व्यवस्था से जुड़ा है और इसके बारे में फैसला पुलिस लेगी। इस मामले से निपटने के लिए आपके पास सारे अधिकार हैं। दिल्ली में किसे प्रवेश देना चाहिए इस बारे में फैसला करने का पहला अधिकार पुलिस को है। हम आपको यह नहीं बताने जा रहे कि आपको क्या करना चाहिए। इस विषय पर 20 जनवरी को विचार करेंगे। अपने कार्यकाल के तीसरे साल में प्रवेश कर चुकी राज्य की अशोक गहलोत सरकार अब संगठन की सलाह और फीडबैक के आधार पर काम करेगी और जमीनी फीडबैक से निकलकर आई मांगों और सुझावों पर प्राथमिकता से काम करेगी। प्रदेश कांग्रेस की ओर से जनता से सरकार के कामकाज का फीडबैक जुटाकर सरकार को भेजा जाएगा और उसी आधार पर सरकार आगे काम करेगी। सूत्रों की माने तो प्रदेश के सभी जिलों और गांव ढाणियों में संगठन से जुड़े नेता और कार्यकर्ता सरकार के दो साल के कामकाज को लेकर जनता में क्या प्रतिक्रिया है, इसका फीडबैक लेकर प्रदेश कांग्रेस को भेजेंगे। पूर्व मुख्यमंत्री वसुंधरा राजे ने स्कूल संचालकों और छात्रों से कोरोना महामारी के प्रति सावधानी बरतने और सरकार की ओर से जारी गाइडलाइंस का पालन करने की अपील की है। राजे ने एक ट्वीट करते हुए कहा कि ये बात कई लोग बता चुके होंगे, लेकिन इसे फिर से दोहरा रही हूँ, मास्क पहनने व सोशल डिस्टेंसिंग जैसे नियमों का पालन अवश्य करें। राजे ने अपने ट्वीट संदेश के साथ ही अपने कार्यकाल के दौरान एक तस्वीर भी साझा की। इस तस्वीर में राजे पूर्व में हुए एक कार्यक्रम में स्कूली छात्राओं से बातचीत करती दिख रही हैं। राजस्थान में एनटीटी नियुक्तियों को लेकर एक बार फिर से घमासान मच गया है। महिला बाल विकास मंत्री परिणाम के बाद नियुक्तियों का मामला सुलझाने में फेल रही हैं। आईसीडीएस विभाग ने नियुक्तियों की अधूरी नियुक्तियां निकालकर फिर से विवादों को जन्म दे दिया है। नर्सरी टीचर्स ट्रेनिंग भर्ती में विवाद खत्म होने का नाम नहीं ले रहा। महिला एवं बाल विकास विभाग ने अधूरी सूची जारी कर नए विवाद को जन्म दे दिया है। प्रदेश के 20 जिलों के 90 निकायों में हो रहे चुनाव में मंगलवार को नाम वापसी के अंतिम दिन से पहले बागियों को मनाने की मान मनुहार तेज हो गई। सत्तारूढ़ कांग्रेस और भाजपा अपने अपने बागियों को मनाने की आखिरी कोशिश कर रही हैं। 19 जनवरी दोपहर 3 बजे तक नाम वापसी का अंतिम मौका है। ऐसे में दोनों ही दलों के विधायक और स्थानीय नेता बागियों को मनाने में जुटे हैं। पिछले 3 दिनों से बागियों को मनाने की कवायद चल रही है, लेकिन बागी मनुहार को अनसुना कर चुनाव मैदान में डटे हुए हैं।
भारत और फ्रांस के मध्य युद्धाभ्यास स्काई रोस का आयोजन जोधपुर में किया जा रहा है। फ्रांस से खरीदे गए लड़ाकू विमान रफाल पहली बार किसी युद्धाभ्यास में शामिल होंगे। अंबाला स्थित भारतीय वायुसेना की गोल्डन एरो स्क्वाड्रन के रफाल विमान को रविवार को जोधपुर के आसमां पर नजर आया। रफाल विमानों ने सुखोई 30 लड़ाकू विमानों के साथ मिलकर अभ्यास किया। भारतीय वायुसेना और फ्रांसीसी वायुसेना के मध्य स्काईरोस युद्धाभ्यास 19 से 25 फरवरी के मध्य जोधपुर एयरफोर्स स्टेशन पर प्रस्तावित है। कोरोना महामारी के लगातार घटते पैमाने के बीच भले ही राज्य सरकार किसी तरह की ढिलाई बरतने के मूड में नहीं दिख रही हो, लेकिन नेताओं और आमजन के बीच से नाइट कर्फ्यू को खत्म करने का इसके मियाद में ढील देने को लेकर आवाज उठने लगी है। सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स के जरिए भी लोग अपनी भावनाओं को राज्य सरकार तक पहुंचाने की कोशिश कर रहे हैं। नाइट कर्फ्यू की पाबंदी हटाने की मांग करने वाले नेताओं और लोगों की इसके पीछे कई तरह की दलीलें हैं। जोधपुर दिल्ली विमान में तकनीकी खराबी आने के कारण यात्री दिन भर एयरपोर्ट में अटके रहे। इंडिगो एयरलाइंस की फ्लाइट सुबह सवा नौ बजे दिल्ली से रवाना होकर करीब साढ़े दस बजे जोधपुर पहुंच गई और इसके बाद इस विमान को फ्लाइट संख्या छह ई दो चार दो सात बनकर सुबह साढ़े ग्यारह बजे जोधपुर से दिल्ली के लिए उड़ान भरना था। अचानक से विमान में तकनीकी खराबी आ गई और एयरलाइंस कंपनी ने विमान में तकनीकी खराबी को दूर करने की कोशिश की, लेकिन कई घंटे बीतने के बाद भी उसे दुरुस्त नहीं किया जा सका और उधर एयरपोर्ट में बैठे बैठे यात्री परेशान हो गए। और अब खबरें श्रीगंगानगर हनुमानगढ़ जिले की। श्रीगंगानगर में कोरोना संकट के चलते पिछले वर्ष मार्च से बंद पड़े स्कूल, कॉलेज और कोचिंग संस्थानों को आखिर सोमवार से खोलने के आदेश जारी कर दिए गए हैं। मानक संचालन प्रक्रिया जारी होने के बाद इसके अनुरूप ही विद्यालयों में विद्यार्थियों को प्रवेश दिया गया। अभिभावकों से लिखित में लिया गया है कि वे अपने बच्चों को शिक्षण संस्थान में भेजने के लिए सहमत हैं और वहीं स्कूल ने भी अपने स्तर पर तमाम प्रबंध किए हैं। विद्यालयों के संचालन के साथ ही कक्षाओं के बाहर फुट सैनिटाइजर मशीन का प्रबंध किया गया है। मानक संचालक प्रक्रिया के अनुसार एक दिन में 50 प्रतिशत विद्यार्थी ही बुलाए जाने थे। पहले अधिकांश विद्यालयों में विद्यार्थियों की संख्या काफी कम रही। विद्यालयों में विद्यार्थियों को बिना मास्क प्रवेश नहीं करने दिया गया। जहां एक और स्कूल, कॉलेज और कोचिंग सेंटर खोलने के लिए राज्य सरकार की ओर से जारी मानक संचालन प्रक्रिया में सीधे तौर पर किसी विद्यार्थी के अस्वस्थ होने पर इसका पूर्ण खर्च संबंधित विद्यालय में वहन करने की बात कही है। और वहीं श्रीगंगानगर में कुछ विद्यालय संचालक यह जिम्मेदारी भी अभिभावकों पर डालते नजर आए। श्रीगंगानगर के गौशाला रोड निवासी एक अभिभावक ने ऐसा ही एक लिंक SBT News के साथ साझा किया। इस लिंक में स्वास्थ्य संबंधी कोई परेशानी नहीं होने पर भी इसे तमाम जिम्मेदारी अभिभावकों पर डालते हुए उनसे इस पर सहमति ली गई। अभिभावक ने बताया कि यह राज्य सरकारी मानक संचालन प्रक्रिया के नियमों का उल्लंघन है।
श्रीगंगानगर में अस्थायी सफाई कर्मचारियों को दो माह से वेतन का भुगतान नहीं होने के विरोध में तथा स्थायी अस्थायी सफाई कर्मचारियों की विभिन्न समस्याओं के समाधान की मांग को लेकर शहर की सफाई व्यवस्था को ठप कर दिया गया है। इसी के साथ सोमवार सुबह सभी सफाई कर्मचारियों ने अखिल भारतीय सफाई मजदूर यूनियन के नेतृत्व में नगर परिषद के मुख्य द्वार को बंद कर बाहर धरना लगा दिया। इस दौरान परिषद के अधिकारियों व कर्मचारियों की आवाजाही भी रोके रखी। दोपहर में समाचार लिखे जाने तक आंदोलनरत सफाई कर्मचारियों ने नगर परिषद प्रशासन से वार्ता का भी कोई प्रयास नहीं किया। श्रीगंगानगर संयुक्त व्यापार मंडल ने मुख्यमंत्री के नाम एक ज्ञापन जिला कलेक्टर को सौंपकर दुकानों का समय रात्रि आठ बजे और होटल ढाबों रेडियो का समय रात्रि दस बजे तक करने की मांग की है। व्यापारियों ने ज्ञापन में बताया कि कोरोना संक्रमण अब अंतिम चरण में है। कोरोना काल का सबसे ज्यादा दुष्प्रभाव मध्यम व्यापारी वर्ग व छोटे वर्ग पर पड़ा है। रात्रिकालीन कर्फ्यू होने पर कई व्यापारिक संस्थान बंद होने के कगार पर है। छोटे व्यापारी अपना कारोबार बंद करके नौकरी की तलाश में है। प्रभावित वर्ग को केंद्र व राज्य सरकार ने कोई आर्थिक पैकेज भी नहीं दिया और ऐसे में व्यापार की स्थिति सुधारने के लिए दुकानों को खोलने का समय रात्रि आठ बजे और रेस्टोरेंट, होटल, ढाबों व रेहड़ियों का समय सुबह दस बजे तक करके राहत प्रदान की जाए। श्रीगंगानगर में गैर खातेदारी से खातेदारी देने के प्रकरणों को लेकर उपखंड अधिकारी हरकत में आ गए हैं। पिछले दिनों मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने जिला कलेक्टरों को वीसी में गैर खातेदारी से खातेदारी देने के प्रकरणों को प्रमुखता से लेने के निर्देश दिए और इसी के चलते एसडीएम उम्मेद सिंह रत्नू ने आज अपने कार्यालय में तहसीलदार, नायब तहसीलदार, उप तहसीलदार, गिरदावरों की बैठक लेकर बकाया गैर खातेदारी से खातेदारी देने के प्रकरणों की स्टडी करके सात दिन में रिपोर्ट प्रस्तुत करने के निर्देश दिए हैं। श्रीगंगानगर जिला केंद्रीय कारागृह में ऑपरेशन प्लस आउट के तहत तलाशी अभियान चलाया गया। कारागृह के जेल अधीक्षक मोइनुद्दीन पठान की मॉनिटरिंग में बंदियों की बैरक से लेकर शौचालय तक की तलाशी ली गई। जेल अधीक्षक ने बताया कि जेल खोलने के दौरान प्रत्येक बैरक में बंदियों और बंदियों का सामान, शौचालय, स्नानघर की अचानक सघन तलाशी ली गई, जिसमें किसी प्रकार की कोई भी निश्चित सामग्री प्राप्त नहीं हुई। हनुमानगढ़ जिला कलेक्टर जाकिर हुसैन ने राजकीय उच्च माध्यमिक विद्यालय में पहुंचकर कोरोना संक्रमण के चलते जारी एसओपी की पालना के बारे में जानकारी ली। जिला कलेक्टर ने विद्यालय की कक्षाओं का अवलोकन करने के साथ ही विद्यार्थियों के साथ बातचीत की। विद्यार्थियों ने स्कूल खुलने पर प्रसन्नता जाहिर की। जिला कलेक्टर के साथ मुख्य जिला शिक्षा अधिकारी व अन्य अधिकारी भी उपस्थित थे। आज से दिल्ली की ओर जाने वाले यात्रियों को ओवरनाइट ट्रेन का विकल्प Sriganganagar Delhi Sriganganagar special express train के रूप में मिल रहा है। इस ट्रेन के संचालन की तैयारियां श्रीगंगानगर स्टेशन पर कर ली गई हैं। बड़ी संख्या में यात्रियों ने दिल्ली की यात्रा के लिए रिजर्वेशन करवा लिया है। रेलवे अधिकारियों के अनुसार 18 जनवरी सोमवार से गाड़ी संख्या जीरो चार सात दो सात जीरो चार सात दो आठ श्रीगंगानगर से प्रतिदिन रात्रि साढ़े आठ बजे रवाना होकर यह गाड़ी अगले दिन सुबह आठ पैंतालीस पर पुरानी दिल्ली स्पेशल पहुंचेगी।
पुरानी दिल्ली से यह ट्रेन प्रतिदिन शाम छह बजे रवाना होकर अगले दिन प्रातः पाँच पचपन पर श्रीगंगानगर पहुंचेगी। स्वदेशी कानून सोसाइटी की लोक संसद का अगला सत्र मंगलवार को श्रीगंगानगर नई धान मंडी स्थित द गंगानगर ट्रेडर्स एसोसिएशन सभागार में होगा। अध्यक्ष भारतीय पुलिस सेवा के सेवानिवृत्त अधिकारी दिलीप जाखड़ ने बताया कि दोपहर एक बजे होने वाली लोक संसद में सांसद निहाल चंद को भी आमंत्रित किया गया है। सांसद सेवा केंद्र में दिए गए आमंत्रण में उनसे कृषि प्रधान इलाके का जनप्रतिनिधि होने के कारण आयोजन में शामिल होने का आग्रह किया गया है। लोक संसद में देश के नए कृषि कानूनों पर विचार किया जाएगा। श्रीगंगानगर में ज्यादा ब्याज का लालच देकर आम जनता की बचत को हड़पने के मामले में पुलिस ने न्यायालय के आदेश पर कार्रवाई की है। पीड़ित की ओर से प्रस्तुत वाद पर न्यायालय ने जवाहर नगर थाना पुलिस को मुकदमा दर्ज करने के आदेश दिए। इस पर थाना पुलिस ने Adarsh credit cooperative society limited के एजेंट व संचालकों के खिलाफ छह दशमलव चार जीरो लाख रुपए की धोखाधड़ी का मुकदमा दर्ज किया है। पुलिस के अनुसार सुखाड़िया सर्किल गौशाला के नजदीक स्थित Adarsh credit cooperative society limited के एजेंट व संचालकों के खिलाफ छह दशमलव चार जीरो लाख रुपए की धोखाधड़ी का मुकदमा दर्ज कर मीरा चौक प्रभारी एसआई ज्योति नायक को जाँच सौंपी है। परिवादी 108 एन ब्लॉक और हॉल रिद्धि सिद्धि होम निवासी विनय अग्रवाल ने अदालत को दिए इस्तगासे में बताया कि आरोपी आयुष जैन परिवादी का पड़ोसी है। वह खुद को आदर्श कोऑपरेटिव सोसाइटी का एजेंट बताता था। उसने परिवादी से जान पहचान का हवाला देकर कहा कि उसकी कंपनी नगद जमा पर अन्य बैंकों से अधिक ब्याज देती है। आरोपी ने कई लोगों द्वारा करवाई गई एफडीआर के दस्तावेज लिखकर परिवादी को जाल में फंसा लिया। श्रीगंगानगर जिला मुख्यालय पर मेडिकल कॉलेज निर्माण मामले में सिविल न्यायालय में दायर किए गए वाद पर सोमवार दोपहर तक सरकार और संबंधित निर्माण कंपनी के जवाब का इंतजार किया जा रहा था। इंडियन मेडिकल एसोसिएशन की ओर से अधिकृत डॉक्टर संदीप चौहान ने इस मामले में अधिवक्ता राजन कुक्कड़ के माध्यम से वाद दायर किया था और इसमें भवन तोड़ने व इसमें प्रशासन के प्रवेश पर स्थगन आदेश जारी करने की अपील की गई थी। वाद में प्रस्तावित मेडिकल कॉलेज के नक्शे से आईएएम भवन को अलग करने, पूर्व में हुए समझौते के अनुसार वैकल्पिक स्थान उपलब्ध करवाने तथा जब तक नया भवन नहीं बनता तब तक वर्तमान आईएएम भवन को नहीं तोड़ने का आदेश करने की अपील की गई है। श्रीगंगानगर जिला मुख्यालय पर तीन पुली मार्ग पर स्थित राजकीय कॉलेज में गणतंत्र दिवस गरिमापूर्ण मनाया जाएगा। कोरोना संक्रमण के चलते राज्य सरकार की ओर से जारी गाइडलाइन के अनुरूप कार्यक्रम किस तरह से आयोजित किया जाएगा, इस संबंध में जिला कलेक्टर महावीर प्रसाद वर्मा ने निर्देश जारी किए हैं। जिला कलेक्टर श्री वर्मा ने बताया कि जिले भर में कार्यक्रमों में सोशल डिस्टेंसिंग की पालना की जाएगी। बच्चों व बुजुर्गों को उनके स्वास्थ्य की सुरक्षा के मद्देनजर कार्यक्रम में आमंत्रित शामिल नहीं किया जाएगा। कार्यक्रम में शामिल सभी लोगों को मास्क लगाना अनिवार्य होगा। थर्मल स्कैनिंग तथा हैंड सैनिटाइजेशन की पर्याप्त व्यवस्था भी रखी जाएगी।
श्रीगंगानगर जिला मुख्यालय पर जागरूकता रैली का आयोजन किया गया। इस अवसर पर स्काउट्स ने यातायात पुलिस थाने से रैली निकालकर आमजन और वाहन चालकों को सड़क सुरक्षा माह के तहत जागरूक होकर यातायात नियमों का पालन करने का आह्वान किया। शहर के विभिन्न मार्गों से होकर गुजरी रैली में बच्चों की तख्तियों पर यातायात नियम और उनकी जागरूकता संबंधी नारे लिखे हुए थे। सड़क दुर्घटनाओं में कमी लाने के उद्देश्य से सड़क सुरक्षा माह 18 जनवरी से 17 फरवरी तक मनाया जाएगा।
इसी प्रकार की नई खबरों से जुड़े रहने के लिए अगर आपने हमारा चैनल SBT News सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से जल्द इसे सब्सक्राइब करें और जुड़े रहिए इसी प्रकार की तमाम बड़ी खबरों से। नए नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। धन्यवाद।